अच्छा शूदिंस तेंगे इस वेश्चिन नमबर 6 ऑफ सेक्शन बी तेंगे अब आपके बास वेश्चिन नमबर 6 क्या लिखावा है कि वाट शूद बी आड़ेट तो एक्स देश्ट पावर 4 प्लस 4x3 प्लस 10x2 प्लस 5 so that it may be a perfect square तेंगे यानि आपको क्या करना है आपको ऐसी कौन सी वैल्यू जो है वो इस पूरी जो polynomial है इसके साथ add करनी है कि आपके पास यह जो polynomial है यह perfect square बन जाए तेंगे चलेंदे कि इस question को हम कैसे solve करते हैं now question is there आपके पास जो भी सवाल लिखाव है जो polynomial है इसमें क्या करना है कि हम इसमें क्या चीज़ आट करनी है जो यह perfect square बन जाए so your polynomial is 4x x raised to power 4 plus 4x cube plus 10x square plus 5 चलें देखें कैसे perfect square find out करते हैं by division method जो आपके पास polynomial की पहली term है इसका perfect square निकालेंगे इसका मतलब अगर x square को x square से multiply किया जाए तो आपके पास answer किया जाएगा x raised to power 4 देखें x square multiply by x square is x raised to power 4 जब subtraction apply करेंगे sign change करेंगे and sign will change और आपके पास पूरी value जो है वो cancel out हो गई अब remaining value क्या करते हैं copy करते है so 4x cube plus 10x square plus 5 चलें जी अब क्या करते हैं नया divisor find out करने के लिए जो भी divisor आपके पास स्थाना उसको itself add करेंगे so x square plus x square जब हमने add किया तो आपके पास आगिया 2x square अब क्या करेंगे अगला step solve करने के लिए नहीं अब अगला quotient आपके पास क्या होना चाहिए तो जो आपके पास divisor की पहली term है ना उसको dividend की पहली term बनाने की कोशिश करते है 2x square को किस से multiply करें कि वो 4x cube बन जाए so अगर हम 2x square को 2x से multiply करें तो आपके पास क्या आ जाएगा not 2x square multiply by 2x is 4x cube जो भी आपके पास value आएगी उसको यहाँ पर भी लिखेंगे quotient में भी और divisor में भी लिखेंगे not 2 multiply by 2 is 4x multiply by x square is 4x cube and 2 multiply by 2 is 4x multiply by x is 4x square ठीक है चलें जी क्या करेंगे subtraction apply करते हैं प्लस जो था वो minus हो गया और आपके पास पहली value cancel out हो गई next क्या रहे गया आपके पास 10 में से 4 minus किया तो 6x square प्लस 5 ओके यह रहे गया आपके पास ठीक अच्छा जी नया divisor obtain करने के लिए जो आपके पास value थी itself उसे add करते हैं तो आपके पास बन गया 2x square प्लस 4x ओके चलें जी अब क्या करते हैं further division करते हैं और आपके पास जो क्या value थी divisor की वो थी आपके पास 2x square को किस से multiply करें कि वो 6x square बन जाए तो इसका मतला बगा 2x square को 3 से multiply करें तो वो 6 square बन जाएगा आपने quotient में भी लिखा और divisor में भी लिखा ना multiply करेंगे ना 3 multiply by 2x square is 6x square ठीक है ना 3 multiply by 4 is 12x अब जब भी vertically आप put करते हैं ना values तो like term follow करते हैं अब हमें 12x यहाँ पर नहीं नजर आ रहा तो मैंने यहाँ लिख दया this is 12x ठीक now 3 multiply by 3 is 9 तो यहाँ पर आपके पास आगे 9 ठीक है subtraction apply किया जो values थी उनके sign change हो गए it will be cancelled out ठीक है अब नया dividend बनाने के लिए हमने क्या किया इसको descending order में लिखा so minus 12x and minus 4 ठीक है minus 5 minus 9 plus 5 को simplify किया तो minus 4 आगया अच्छा ठीक नए नया diviser बनाने के लिए इस value को itself add किया है so 2x square plus 4x plus 6 is over there ठीक अच्छा अब देखें यहां पर बिटाक जब आपने यह आपके पास जो dividend dividend है इसकी degree 1 है और diviser की degree 2 है जब diviser की degree greater हो जाए dividend से इसका मताब आप further इसको divide नहीं कर सकते तो जो भी आपके पास value रह गई this is the remainder यह remaining value रह गई है ठीक तो अब हमें क्या करना है अपने answer को find out करने के लिए हमें इसमें क्या चीज़ add करनी है तो जो भी आपके पास remaining value रह जाए अगर आपके पास question में लिखा हो कि what should be added so remaining values के sign reverse कर देते है ठीक है और यानि आप क्या करेंगे हम लिखेंगे यहाँ पर पर पर्फेक्ट स्क्वेर विल भी obtained by adding ठीक है आपके पास है minus 12x minus 4 so हम लिखेंगे 12x plus 4 to the given expression ओके देखो जब भी आपके पास लिखा होगा न कि what should be added तो बस सिर्फ याद रखें कि जो भी आपका remainder होगा उसके sign reverse करेंगे और उसी value को अगर हम add कर दें तो आपके पास जो given expression है वो completely solve हो जाएगी और वो perfect square में convert हो जाएगी तो question वो फिर से revise कर ले तेंग दपा और related question exercise में से find out करें और solve करें for exam point of view पिर सी पुर आपके रही जचिए तो अज़ताए्ट ट् सक्ति उन में हो जैसे दोड़ को पड़िसाएगी आपके जो जो वो जाएगगों झाल झाल